Hello everybody, welcome back to channel. दोस्तों, काफ़ी सारे लोगों का क्वेरी आ रहा था क्रिसमस इवेंट के बारे में जो कि Sixer एप्लीकेशन पे चल रहा है। काफ़ी सारे लोगों को समझ नहीं आ रहा था कि किसमें क्या बेनिफिट्स हैं, कैसा cashback मिल रहा है और कितना डिपॉजिट, यानी कि टोटल रूल एंड रेगुलेशन किसी को समझ नहीं आ रहा था। तो इस वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे। आप सबसे पहले देखो, मैं Sixer game के ऑफिशियल Instagram हैंडल पे आ चुका हूँ और यहाँ पे आपको ये पोस्ट देखने को मिल जाएगा, आप भी जाकर देख सकते हो। अब इसमें आप देखोगे तो साफ साफ लिखा हुआ fifty percent cashback on buy trade fees. साफ साफ लिखा हुआ है कि जो बाई ट्रेड फीस होती है, जो भी आप ट्रेडिंग करोगे, बाई करोगे, उसकी जो फीस लगती है उस पर फिफ्टी परसेंट आपको cashback मिलेगा। वो भी कब से कब, चौबीस दिसंबर शाम छः बजे से लेकर पच्चीस दिसंबर शाम छः बजे तक जो भी ट्रेडिंग आप करोगे, यानी कि जो भी आप बाई ऑर्डर लगाओगे, उसका जो फिफ्टी परसेंट जो ट्रेडिंग फीस होती है उसका फिफ्टी परसेंट आपको cashback मिलेगा। ठीक है, अभी मैं सारे डाउट्स भी क्लियर कर देता हूँ। लेकिन अगर आप इस फिफ्टी परसेंट को हंड्रेड परसेंट बनाना चाहते हो तो आप सिंपली पाँच सौ रुपये डिपॉजिट करोगे, केवल और केवल पाँच सौ रुपये डिपॉजिट करोगे तो वो हंड्रेड परसेंट कैश बोनस आपको मिलने लगेगा। तो काफ़ी सारे लोगों को ये डाउट आ रहा है, उनको ये लग रहा है कि जो भी आप ट्रेडिंग कर रहे हैं, मतलब मान के चलो आपने दस हज़ार की ट्रेडिंग की, दस हज़ार के प्लेयर्स आपने बाय किए, तो उनको ये लग रहा है कि दस हज़ार का फिफ्टी परसेंट यानी कि पाँच हज़ार रुपये उनको कैश बोनस मिल जाएगा। भाई ऐसा नहीं है, आप साफ साफ पढ़ो, यहाँ पर लिखा हुआ है ट्रेड फीस। ठीक है, ट्रेड फीस का मतलब अगर आपने दस हज़ार का ट्रेडिंग किया, मतलब बाई ऑर्डर लगाया आपने और उसमें आपको दो हज़ार रुपया ट्रेडिंग फीस लगा, जो कि ढाई परसेंट कहीं कहीं लगता है, कहीं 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 पाँच परसेंट लगता है। ठीक है, तो ये जो फीस है ना भाई, इसका फिफ्टी परसेंट, मतलब अगर पाँच परसेंट ट्रेडिंग फीस लग रहा है तो उसका ढाई परसेंट आपको cashback मिलेगा। अब उसमें भी लोगों को डाउट आ रहा है कि cashback उनको तुरंत चाहिए। भाई cashback जो मिलता है वो तुरंत नहीं मिलता है, वो फोर्टी एट आवर्स के अंदर अंदर मिल जाता है और वो भी कैश बोनस के फॉर्म में मिलता है। ठीक है, रियल अमाउंट में नहीं मिलता, वो कैश बोनस वाले सेक्शन में आपको देखने को मिलेगा। तो ये भी क्वेरी सॉल्व हो गई। और फिर इसके बाद ये चीज़ समझो कि टोटल ट्रांजेक्शन पे आपको cashback नहीं मिलेगा, यानी कि जो आप केवल केवल बाई करोगे ना उसके ट्रेडिंग फीस पे रिफंड आपको मिलेगा। अगर आपने सेल किया उस पे जो ट्रेडिंग फीस लग रही है उसका रिफंड आपको नहीं मिलेगा। तो ध्यान से ये पोस्ट को देखो <clears throat> और समझो। देखो इसका मतलब समझो कि टोटल टोटल जो आपका बाई ट्रेड है उसके फीस जो है आपको रिफंड हो गए फोर्टी एट आवर्स के अंदर। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ सारे क्वेश्चन क्वेरी जो आपके थे वो इसमें सॉल्व हो गए हैं। ध्यान रखना डेट का कि पच्चीस दिसंबर से लेकर सॉरी चौबीस दिसंबर छः बजे से लेकर पच्चीस दिसंबर शाम छः बजे तक ये मान्य होगा। ठीक है, और कोई क्वेश्चन क्वेरी हो तो आप यहाँ पे पूछ सकते हो, कमेंट सेक्शन ओपन है और Instagram पे भी डीएम कर सकते हो। यहाँ सारी चीज़ें लिखी हैं भाई, इनके कैप्शन में भी सारी चीज़ें लिखी हैं कि क्या क्या ऑफर्स हैं और तो सारी चीज़ें ईजिली आप समझ भी सकते हो। अब इससे अच्छे से तो नहीं समझा सकता मैं। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको समझ में आएगा। मिलता है अगले वीडियो में, देखने के लिए धन्यवाद।